नमस्कार मित्रों तो तिल दान किये जाएं तो तिल दान करने का तो इस दिल दान किये जाते हैं उतने ही हजार वर्ष तक वहे मनुश्य स्वर्ग में बास करता है इसमें सनान में दान में तिल का उप्योग करना चाहिए छे परकार से तिल का उप्योग किया जाता है तिल डाल कर सनान करना चाह तिल का उप्टा लगाएं साबू ना लगाएं जिन तिल का हवन करें तिल से ही तरपन करें तिल का भोजन करें और तिल ही दान करें ये तिल के छे प्रकार बताए गए हैं शट तिल एकाशी इसी वज़े से शट तिला कहलाती है क्योंकि जिन छे प्रकार से तिल का उप्रियो कि इसे काशी की कथा मैं आपको बताता हूँ यह कथा नारजी को भगवान विश्णू जी ने कही थी वही कथा मैं आपको बताता हूँ जो कि सत्य घटना है ध्यान पूर्वक सुनिए प्राचीन काल में मृत्यू लोक में एक ब्रामनी रहती थी वह सदे वरत किया करती थी एक बार उसने एक मास तक वरत किया जिसे उसका श्रीर अत्यान दुरलब हो गया प्रन्तु उसने अन और धन का दान नहीं किया तो ब्रामनी ने वरत आदी से अपने श्रीर को शुद कर लिया और विश्णू लोक को पहुँच गई लेकिन उसने कभी अनकादा नहीं किया था इससे उसकी त्रिप्ती होना कठिन था भगवान ने आगे कहा ऐसा सोच कर मैं एक भिकारी के वेश में मृत्यू लोक में उस ब्रामनी के पास गया उससे भिक्षा मांगी वेश ब्रामनी बोली महाराज किसलिए आये हो मैंने का मुझे भिक्षा चाहिए इस पर उसने एक मिट्टी का डला मेरे भिक्षा पातर में डाल दिया मैं उसे लेकर स्वर्ग में लोट आया कुछ दिन बाद वेश ब्रामनी श्रीरतिया कर स्वर्ग में आयी उस ब्रामनी को मिट्टी का डान करने से स्वर्ग में सुन्दर महल मिला प्रन्तु उसने अपने घर में अनादी सब समग्रियां शुन्य थी घबरा कर वह मेरे पास आये कहने लगी भग्वन मैंने अनेक व्रत किये आपकी पूजा की प्रन्तु फिर भी मेरे घर में अनादी कुछ भी वस्त्वे नहीं है इसका क्या कारण है इस पर मैंने कहा पहले तुम अपने घर जाओ देविस्त्रियां आएंगी तुमें देखने के लिए पहले उनसे शट्तिल एकाशी का पुन्या और विदी सुन लो तब द्वार खोलना मेरे ऐसे वचन सुनकर वह घर गई देविस्त्रियां आई और द्वार खोलने को कहा तो ब्रामनी बोली आप मुझे देखने आई हैं तो शट्तिल एकाशी का महत्तम उससे कहो उनमें से एक देविस्त्रि कहने लगी कि मैं कहती हूँ जब ब्रामनी ने शट्तिल एकाशी का महत्तम सुना तब द्वार खोल दिया देवांगनों ने उसको देखा कि ना तो वह गंधर्वी है ना असूरी है वरन पहले जैसी मानुशी है उस ब्रामनी ने उनके कथानुसार शट्तिल एकाशी का वरत किया उसके परभाव से वह सुन्दर वै रूबती हो गई और उसका घर अनादी समस्त समगरियों से भर गया अतै मनुश्यों को मूर्खता त्याक कर शट्तिल एकाशी का वरत करना चाहिए लोब नहीं करना चाहिए तिल का दान करना चाहिए इससे दुर्बाग्य दरिदर्ता दूर होती है, कष्ट दूर होती है और मोक्ष की प्राप्ती होती है तो मितरों शट्तिल एकाशी में तिल का बहुत महत्व है तिल को छे प्रकार से अवश्य ही प्रियोग में लाएं सनान करें, दान करें भगवान जी को तिल के लड़ू का भोग लगाएं और खुद भी परशाद रूप में ग्रहन करें तो मित्रों आपको शट तिला एकाशी की यह कथा अवश्य ही 28 जनरी को शट तिला एकाशी पर सुननी है अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज हमारे चैनल को जूट सब्सक्राइब करें लाइक और कमेंट भी करें कमेंट बोक्स में जैशी क्रिशन भगवान अवश्य लिखें